Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Heena Naithani और आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ poultry की ब्रीड्स के बारे में। बच्चों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने poultry की टर्मिनोलॉजी ऑलरेडी पढ़ ली है। I hope कि आपने वो Video देखा होगा। नहीं देखा है तो आप नीचे प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा, आपको उसमें animal husbandry के जो वीडियोज हैं सीक्वेंस वाइज आपको मिल जाएंगे, जिसमें आपको नॉर्मल animal husbandry की टर्मिनोलॉजी भी देखने को मिलेगी, जिसमें आपको ब्रीड्स ऑफ काउ भी देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ब्रीड्स ऑफ बफेलो देखने को मिलेगा, जिसमें आपको breeds of sheep, breeds of goat, poultry की टर्मिनोलॉजी, ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। और इसी के साथ साथ बच्चों, आज मैं इसमें आपको बताने वाली हूँ ब्रीड्स ऑफ poultry के बारे में, यानी कि poultry के ब्रीड्स का क्लासिफिकेशन आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपको ये सारी चीजें चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ adda247 के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर लीजिए, क्योंकि बच्चों adda247 का एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड करता है बहुत सारा फ्री कंटेंट, जहां पर आप लोग क्या करोगे, जैसे इस Video के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा ऐप इंस्टॉल का, वहां पर जाकर के आपको ऐप को इंस्टॉल करना है। और जैसे आप ऐप को इंस्टॉल करोगे उसके बाद बच्चों आपको क्या करना है, आपको कैटेगरी में जाकर के एग्रीकल्चर चूज करना है। आपके पास पूरा ये आइकन ओपन होगा। जैसे ही आइकन ओपन होगा मेरे बच्चों, तो उसके बाद आपको नीचे कम्युनिटी का ऑप्शन आएगा, नीचे की तरफ जब आप देखोगे, और जैसे ही वो कम्युनिटी का ऑप्शन आपके पास आएगा तो वहां से आप डायरेक्टली मुझसे कनेक्ट हो सकते हो, अपनी क्वेरीज, अपने क्वेश्चंस को आप मुझसे पूछ सकते हो। ओके, तो चलिए बच्चों जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास जो है ब्रीड्स ऑफ poultry के ऊपर। ओके, तो चलिए बच्चों सबसे पहले हम इसका क्लासिफिकेशन स्टार्ट करते हैं। तो बेटा यहाँ पर हम क्लासिफिकेशन करते हैं चिकन्स का, इनको अलग-अलग क्लासेस के अकॉर्डिंग अलग-अलग क्लासेस में, I mean अलग-अलग क्लासेस में इनको रखा जाता है अलग-अलग एरियाज के अकॉर्डिंग। तो कुछ ब्रीड्स होती हैं हमारी, जैसे English breed, American, Mediterranean and Asiatic. तो आज हम लोग इन चारों के बारे में पढ़ेंगे, इनके अंदर कौन-कौन सी ब्रीड्स आती हैं इनके बारे में हम लोग आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। ये है हमारी अमेरिकन सबसे पहली ब्रीड जिसका नाम है Rhode Island red. Rhode Island red, R I R भी इसको शॉर्ट में बोला जाता है। ओके बच्चों, इस ब्रीड्स के बारे में, इस ब्रीड की अगर हम बात करें तो ये एक टाइप की डुअल पर्पस ब्रीड है। डुअल पर्पस ब्रीड है मतलब अभी तक हम लोगों ने काउ में डुअल पर्पस ब्रीड पढ़ा, गोट्स में पढ़ा, शिप्स में पढ़ा, बफेलोज में पढ़ा, सब में पढ़ा है ना। तो यहाँ पर poultry में डुअल पर्पस का क्या मतलब है, यानी कि poultry को हम किसके लिए यूज करते हैं बच्चों? तो poultry को हम यूज करते हैं, अरे भाई मुर्गियां खाते हो ना, उनसे एग्स खाते हो ना, तो हो गया पर्पस पूरा हमारा। एग प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं और साथ ही साथ उनको हम मीट प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं मेरे बच्चों। तो इस इसी तरह ये रोडे आइलैंड रेड जो ब्रीड है, इसको आप मीट प्रोडक्शन और एग प्रोडक्शन दोनों के लिए, आई मीन मीट और एग, हाँ दोनों के लिए हम यूज करते हैं। क्लियर हो गई बात? चलो और किस किस चीज के लिए यूज करते हैं? तो बच्चों ये लगभग अगर हम देखें तो हंड्रेड एग्स लगभग ये प्रोड्यूस करती है, पर डे नहीं, इसमें गलती से पर डे आ गया, पर ऑलमोस्ट ये हंड्रेड एग्स प्रोड्यूस करती ही करती है, ठीक है। पर डे वो बाय चांस हो गया, पर डे को छोड़ो, पर हंड्रेड एग एटलीस्ट ये प्रोड्यूस करती है। तीसरा इंपॉर्टेंट फीचर होता है बच्चों की इसका जो बॉडी होता है वो रेक्टेंगुलर होता है। रेक्टेंगुलर बॉडी का क्या मतलब होता है? तो रेक्टेंगुलर बॉडी का मतलब होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, देखो रेक्टेंगल मतलब जिसकी चतुर्भुज, हिंदी में अगर हम उसको बोले तो चतुर्भुज बोलते हैं। चतुर्भुज, चतुर मतलब चार और भुज मतलब हाथ, तो जिसकी चार भुजाएं होती हैं। जैसे कैसे, अब देखो बच्चों यहाँ पर अगर आप इसको देखोगे ना तो ये देखो इसका बॉडी कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देगा। ये देखो कुछ यहाँ पर इस तरीके से दिख रहा है आपको, एक मिनट, ये देखो यहाँ पर इस तरीके से आपको इसका बॉडी दिख रहा है। ये एक साइड हो गया, ये एक साइड हो गया, ये एक साइड हो गया और ये एक साइड हो गया, देख रहे हो? तो ये कुछ इस तरीके से इसका बॉडी बना हुआ होता है, ठीक है। तो बच्चों ये इसीलिए इसको बोला जाता है रेक्टेंगुलर शेप बॉडी। कैसा बॉडी है इसका? रेक्टेंगुलर शेप है। तो आप इसको देखोगे तो कुछ इस तरीके से इनका बॉडी होता है, जिसकी वजह से इसको क्या बोला जाता है? रेक्टेंगुलर बोला जाता है। क्लियर? तो रोडे आइलैंड रेड जो हमारी डुअल पर्पस ब्रीड है, इस ब्रीड का, इस ब्रीड को हम मीट प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं, इस ब्रीड को हम एग्स प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं। ये ब्रीड हमारी रेक्टेंगुलर शेप की होती है। तो क्लियर हो गई बच्चों ये बात आपको? तो आई थिंक ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो ही गई होगी, ठीक है। अच्छा बच्चों हम एक बात तो भूल ही गए, ये बात हम भूल गए कि ये ब्रीड है कहाँ की, तो रोडे आइलैंड की ब्रीड है। और ये रोडे आइलैंड कहाँ है? ये है हमारे न्यू इंग्लैंड में। तो न्यू इंग्लैंड रोडे आइलैंड, वहां पर रोडे आइलैंड जो आइलैंड है एक, वहां की ये ब्रीड है, ठीक है। ये बात भी आप लोग ध्यान रखोगे बच्चों। चलिए अब आगे चलते हैं, दूसरी अमेरिकन ब्रीड के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो बच्चों ये दूसरी अमेरिकन ब्रीड कौन सी है हमारी? दूसरी अमेरिकन ब्रीड है हमारी प्लाईमॉथ रॉक। क्या नाम है बच्चों इसका? प्लाईमॉथ रॉक नाम है इसका।
चलिए इस ब्रीड के बारे में भी जान लेते हैं। तो बच्चों सबसे पहले ये अमेरिका की ब्रीड है। कहाँ की ब्रीड है बच्चों? अमेरिका की ब्रीड है, ठीक है, और आती भी अमेरिकन क्लास के अंडर है। अब बच्चों इसको किसके लिए यूज करते हैं, इसका पर्पस क्या है? तो इसको हम यूज करते हैं basically as a broiler. Broiler का मतलब क्या होता है? तो भाई इससे पहले जो मैंने टर्मिनोलॉजी आप लोगों को बताई थी वो इसीलिए तो बताई थी ताकि जब भी मैं कुछ ऐसे टर्म्स यूज करूं आपको वो सारी चीजें बहुत अच्छे से दिमाग में क्लियर हो, है ना। तो ब्रॉयलर मीन्स मीट प्रोडक्शन। तो बच्चों यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी और मीट प्रोड्यूसिंग poultry यानी कि मीट प्रोड्यूसिंग ब्रीड होती है चिकन्स की, ठीक है। तो बच्चों इसका जो मीट होता है वो बेस्ट क्वालिटी का होता है, यानी कि अच्छी क्वालिटी का मीट भी ये प्रोड्यूस करती है। इसके अलावा बच्चों हम इसके बॉडी की बात करें तो इनकी बॉडी थोड़ी सी लॉन्ग यानी कि लंबी होती है, क्लियर। इसके अलावा बच्चों आप इसकी बॉडी में देखोगे तो आपको ब्लैक और व्हाइट कलर के स्पॉट्स दिखाई देंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो बच्चों इनका बॉडी जो है लंबा है, देखो लंबा बॉडी है इनका, ये देखो लॉन्ग है, लंबा है, देखो इस तरीके से काफी लंबा सा बॉडी होता है, पीछे तक होता है, ये देखो इस तरीके से ऊपर तक है और नीचे भी काफी फैला हुआ है। तो इस तरीके से बच्चों इनका बॉडी होता है जो थोड़ा सा लंबा होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्लाईमोथ रॉक हम बोलते हैं। ब्लैक और व्हाइट कलर के पैचेस जनरली इनकी बॉडी में देखे जाते हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ बच्चों ये एग लेइंग भी अच्छी करती है, ठीक है, एग लेइंग भी ये ब्रीड आपकी काफी अच्छी करती है। तो बच्चों अगर हम देखें तो सबसे अच्छा फीचर इसका ये है कि ये गुड क्वालिटी का मीट प्रोड्यूस करती है। तो बेसिकली हम इसको बहुत अच्छा मीट प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट ब्रीड कौन सी है बच्चों हमारी? तो नेक्स्ट ब्रीड है हमारी न्यू हैम्पशायर। अब इस न्यू हैम्पशायर पे क्वेश्चन भी बनता है, शायर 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 बहुत सारी ब्रीड्स होती हैं, तो इसी में से जो हैम्पशायर है वो हमारी सिर्फ और सिर्फ poultry की ब्रीड होती है। poultry यानी कि मुर्गियों की ब्रीड होती है। अच्छा बच्चों ऐसे ही हमारी एक और भी इंपॉर्टेंट ब्रीड होती है, उसका नाम क्या है? आयरशायर। आयरशायर किसकी ब्रीड है? तो यार ये ब्रीड तो हमने किस में पढ़ी है? काउज में पढ़ी है, है ना, काउज की ब्रीड होती है। ऐसी एक और ब्रीड होती है बर्कशायर, किस में पढ़ी है? शायद पिक्स में पढ़ी होगी, है ना। तो अभी तो हमने पिक्स स्टार्ट नहीं किया तो हमें ज्यादा पता नहीं है, लेकिन हम लोग काउज तो पढ़ चुके हैं। तो आयरशायर ब्रीड जो है वो काउज की है, और हैम्पशायर अभी हम लोगों ने पढ़ा किसकी ब्रीड है? poultry की ब्रीड है, है ना। कुछ और जान लेते हैं इसकी बा-, इसके बारे में। तो बच्चों ये काफी अच्छे और ब्राउन, लार्ज ब्राउन कलर के एग्स को प्रोड्यूस करती है। ओके, लार्ज ब्राउन कलर के एग्स को प्रोड्यूस करती है। अच्छा बच्चों इसको अगर हम बात करें तो ये ब्रीड कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। किस चीज के लिए बच्चों? ये बहुत रैपिडली यानी कि बहुत तेजी से ग्रो करती है, बहुत जल्दी जल्दी ग्रो करती है।
दूसरा इसका जो मीट प्रोडक्शन है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, और तीसरा इनका जो फर्टिलिटी होता है बच्चों वो भी बहुत अच्छा होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके बहुत बड़े-बड़े एग्स होते हैं, दूसरा इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, तीसरा ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मीट भी प्रोड्यूस करती है। तो ये कौन सी ब्रीड है बच्चों हमारी? ये ब्रीड है हमारी न्यू हैम्पशायर, ठीक है। कौन सी ब्रीड है बच्चों? ये ब्रीड है हमारी न्यू हैम्पशायर, और ये ब्रीड भी हमारी अमेरिका की ब्रीड है, है ना। चलो अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट आ जाएगी बच्चों हमारी सुसेक्स। कौन सी ब्रीड है बेटा? सुसेक्स। अब बच्चों ये सुसेक्स जो ब्रीड है हमारी, ये इंग्लिश क्लास की ब्रीड है। किसकी ब्रीड है बच्चों? इंग्लिश क्लास की ब्रीड है। अब इसके बारे में भी देख लेते हैं। इंग्लैंड की ब्रीड है और दूसरा इसको प्राइमरी टेबल बर्ड भी बोला जाता है। प्राइमरी टेबल बर्ड्स का मतलब क्या है भाई? जिनको आप अपने पास रेयरिंग करते हो, उनको पालते हो और उनको आप डायरेक्टली अपने टेबल पर सर्व कर सकते हो, उनको मार करके उनका मीट भी आप यूज करते हो और उनके एग्स को भी आप खाते हो। तो बेसिकली जिनके साथ हम जनरली ये कर सकते हैं, उनको अपने टेबल पे सर्व कर सकते हैं, उनके मीट को, उनके एग्स को, तो उसको क्या बोला जाता है? टेबल बर्ड्स बोला जाता है। सिंपल सी चीज है ना। इसके अलावा बच्चों ये इनकी जो एग प्रोडक्शन है, ठीक है, इनकी जो एग लेइंग होती है ये काफी अच्छी होती है। कब? समर्स के टाइम पे, स्पेशली इंडिया में। तो इसलिए यहाँ पर ये टर्म लिखा हुआ है, light the light the variety to lay well during the summer month of summer month of India. तो इंडिया में जब समर मंथ होता है तो उस टाइम पे इसकी एग लेइंग बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है, ठीक है, काफी ज्यादा और बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है, ठीक है। लाइट सेंसर्स हैं तो लाइट चली गई सडनली, तो इसलिए मेरा सारा पिक्चर ही हट गया। <laughs> ओके, तो बच्चों ये इस तरह की कुछ ब्रीड होती है व्हाइट कलर की, जिसके गले में यहाँ इस तरफ से जो फीतर्स होते हैं ये बेसिकली कैसे होते हैं, ब्लैक कलर के, व्हाइट ब्लैक व्हाइट ब्लैक इस तरह के, के होते हैं। बाकी इसकी जो बॉडी है वो व्हाइट कलर की होती है, ठीक है बच्चों। चलो कुछ आगे नेक्स्ट ब्रीड को देखते हैं। ये ब्रीड कौन सी है बच्चों हमारी? तो इस ब्रीड को देखेंगे तो ये कौन सी ब्रीड है? ऑस्ट्रालोप ब्रीड है। अब ये ऑस्ट्रालोप ब्रीड जो है बच्चों ये कहाँ पर आती है? ऑस्ट्रालोप ब्रीड की बात करेंगे बेटा तो ऑस्ट्रालोप ब्रीड आती है बेसिकली हमारी इंग्लिश क्लास के अंडर ही। सुसेक्स भी हमारी इंग्लिश है और ये भी हमारी इंग्लिश ब्रीड होती है। अच्छा बच्चों अगर हम ऑस्ट्रालोप की बात करेंगे बेटा तो ये ब्रीड ऑस्ट्रेलिया की है। ऑस्ट्रालोप से आपको याद रखना है ये ब्रीड आपकी ऑस्ट्रेलिया की ब्रीड है, ठीक है। दूसरी बात, ये बेटा हमारी एग प्रोडक्शन के लिए और मीट प्रोडक्शन दोनों के लिए बहुत अच्छी यूज करी जाती है, ओके। और इसी के साथ साथ बेटा हम ये बोल सकते हैं कि ये हमारी अच्छी और डुअल पर्पस की ब्रीड है। ब्लैक कलर की ब्रीड होती है और इनका जो ऊपर की तरफ इनके पास क्या होता है, रेड कलर का बीक होता है, यानी कि यहाँ पर आप देखोगे तो ये रेड कलर का बीक होता है, ठीक है। नीचे से इसके वेटल्स भी निकले होते हैं। वेटल्स बताया था, जाओ एक बार poultry की टर्मिनोलॉजी देखो, वेटल्स क्या होते हैं। तो रेड कलर के वेटल्स और रेड कलर की स्ट्रीक भी होती है, ब्लैक कलर की ब्लैक कलर की ब्रीड होती है और इंग्लिश क्लास की ब्रीड होती है, ठीक है। जिसको हम क्या करते हैं बेटा, जिसको हम बहुत ही अच्छा और मिल्क मीट प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, ऑस्ट्रालोप बोलते हैं। और नाम से आपको याद रखना है कि ये कौन सी ब्रीड है, ये ऑस्ट्रेलिया की ब्रीड है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब कौन सी ब्रीड के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, देख लो ऑर्फिंगटन। ऑर्फिंगटन जो ब्रीड है बेटा ये हमारी गोल्डन कलर की होती है, ठीक है, लाइट ब्राउन कलर के एग्स को प्रोड्यूस करती है। साथ ही साथ ये बेसिकली हमारी साउथ ईस्ट इंग्लैंड की ब्रीड है। और इसी के अलावा बच्चों ये कैसी ब्रीड है ऑर्फिंगटन, इसका जो बॉडी है वो कर्वी होता है, थोड़ा सा कर्वी यानी कि थोड़ा सा मुड़ा हुआ होता है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे बच्चों तो ये देखो कर्व्स आते हैं इसकी बॉडी में, एक मिनट, ये इस तरीके से कर्व्स हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, तो इस टाइप के कर्व्स इसकी बॉडी में आते हैं। तो इसको क्या बोला जाता है, इसका बैक जो होता है थोड़ा सा शॉर्ट होता है, जैसे बाकी का आप देखोगे तो थोड़ा सा लंबा आपको बैक मिलेगा, लेकिन ऑर्फिंगटन का जो बैक होता है बेटा वो थोड़ा सा क्या होता है, शॉर्ट होता है, तो थोड़ा सा शॉर्ट आपको इसका बैक दिखाई देगा। क्लियर हो गई बात, इसके बारे में हम लोग इतने ही पॉइंट्स पढ़ेंगे। आगे चलते हैं बच्चों मेडिटेरियन ब्रीड्स। मेडिटेरियन ब्रीड्स में सबसे पहले हमारी ये ब्रीड आती है, ठीक है। इस ब्रीड्स को आप देख लीजिए, इस ब्रीड का नाम है लेगॉन या व्हाइट लेगॉन भी इसको बोला जाता है। व्हाइट लेगॉन्स हमारी सबसे ज्यादा फेमस है टेबल एग्स को प्रोड्यूस करने के लिए। टेबल एग्स यानी कि जिन एग्स को आप खाते हो। अच्छा बच्चों, एक चीज हमेशा आपको ध्यान रखनी है कि जो भी आप टेबल एग्स वगैरह जो भी आप खाते हो ना, इनमें आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है कि इनका जो कैल्शियम और बाकी जो कंटेंट है वो थोड़ा सा ज्यादा होना चाहिए, मतलब एग में अच्छी स्ट्रेंथ होनी चाहिए क्योंकि आप उनको बॉईल करके खाते हो, तो थोड़ा सा जो भी एग आप खाओ ना वो अच्छी क्वालिटी का हो, ठीक है। ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इस बर्ड की बात करोगे बेटा तो ये व्हाइट कलर की होती है। इटली इसका ओरिजिन प्लेस है। क्या है बेटा? इटली इसका ओरिजिन प्लेस है। और इस ब्रीड के बारे में, व्हाइट लेगॉन के बारे में अगर हम देखें तो ये लाइट वेटेड ब्रीड होती है। लाइट वेटेड क्यों होती है? क्योंकि बेटा इसको प्रोड्यूस ही एग प्रोडक्शन के लिए करा जाता है, ठीक है। बात समझ में आई? इटली इसका ओरिजिन प्लेस है, इसको प्रोड्यूस करा जाता है सिर्फ और सिर्फ एग प्रोडक्शन के लिए। तो बेटा जो एग प्रोडक्शन के लिए होगी उसको मीट प्रोडक्शन के लिए होगी, उसको उसको तो ब्रॉयलर के लिए यूज करेंगे मीट के लिए। भाई मीट तो खाया जाता है ना, तो जिसके शरीर में कोई हट्टा कट्टा ताजा होगा, आ, मोटा ताजा होगा तो उसका मीट खाया जाएगा, जिसके शरीर में कुछ है ही नहीं उसके मीट का क्या करोगे। तो ऐसे ही इसका भी बॉडी होता है। ये फ्लेक्सिबल, बड़ी अच्छी सी फ्लेक्सिबल सी होती है। जैसे कुछ लोग होते हैं ना बिल्कुल फ्लेक्सिबल से, कहीं भी मोड़ दो मुड़ जाएंगे, कोई भी ड्रेस पहन लो उन पर खराब नहीं लगता। तो ऐसे काइंड ऑफ ये भी एक ब्रीड होती है, बिल्कुल फ्लेक्सिबल सी, बिल्कुल एक्टिव होती है। जो जितना मतलब काइंड ऑफ ऐसा होता है कि जितना बॉडी आपका फ्लेक्सिबल होता है उतना ही ज्यादा आप एक्टिव भी होते हैं ना। तो ऐसे ही काइंड ऑफ ये ब्रीड भी होती है बेटा कि काफी ज्यादा एक्टिव होती है, फ्लेक्सिबल होती है। साथ ही साथ अगर आपका इसका मिल्क, इसका वेट देखोगे बेटा तो इनमें जो हेंस होती हैं यानी कि फीमेल होती है, उनका वेट ऑलमोस्ट टू के जी होता है, यानी कि दो किलो होता है। और अगर इनमें आप मेल्स को देखोगे तो मेल्स का थोड़ा सा ज्यादा होता है, लगभग टू पॉइंट सिक्स के जी उनका वेट होता है, ठीक है। तो मेल्स का वेट अगर आप देखोगे बेटा तो टू पॉइंट सिक्स के जी होगा और फीमेल्स का वेट होगा टू के जी ऑलमोस्ट। और वैसे ये जनरली आपकी लाइट वेटेड ब्रीड्स होती हैं, ध्यान रखनी है आपको ये बात, ठीक है। लगभग ये कितना टू हंड्रेड या कहीं पर आप 220 भी देखोगे, ठीक है। एग प्रोडक्शन का आप देखोगे बेटा तो कहीं पर आपको 220, कहीं पर आपको 280 भी देखने को मिलेगा, लेकिन जनरली जो ज्यादातर हम देखते हैं वो 280 देखते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट आएगी हमारी मिनोरका ब्रीड। मिनोरका ब्रीड जो है बेटा ये भी हमारी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ब्रीड है मिनोरका। ये बेटा ये भी आपकी इटली की ब्रीड है, ठीक है। और मेडिटेरियन ब्रीड्स में ये सबसे ज्यादा लार्जेस्ट और हैवीएस्ट ब्रीड होती है, यानी कि सबसे बड़ी और हैवीएस्ट भारी ब्रीड भी इसको बोला जाता है। ब्लैक कलर की ब्रीड होती है और एक टाइम पे इसको लेगहॉर्न से ज्यादा माना जाता था। लेगहॉर्न किसके लिए होती है बेटा? तो लेगहॉर्न होती है आपकी ज्यादा से ज्यादा एग प्रोडक्शन के लिए। तो लेकिन ये ब्रीड एक टाइम पे ऐसी थी कि इसको एग लेगहॉर्न से भी ज्यादा माना जाता था। अच्छा, इनका जो फेस होता है रेड ब्लैक होता है और स्पेनिश होता है, ठीक है, स्पेनिश होता है। तो इसका अगर आप फेस देखोगे तो ये देखो इस टाइप से आपको वेटल्स रेड कलर के दिखाई दिखाई देंगे। ये बाकी पोर्शन बिल्कुल डार्क ब्लैक है, प्योर ब्लैक है बिल्कुल, देख रहे हो। स्ट्रिक्स जो है वो भी रेड कलर की है और नीचे का पोर्शन वेटल्स देखोगे वो रेड कलर, सॉरी ये रेड कलर का, ये भी रेड कलर का वेटल्स वाला पोर्शन है, बाकी पोर्शन जो देखोगे बिल्कुल ब्लैक कलर का है बच्चों, ठीक है। हैवीएस्ट ब्रीड होती है जैसे कि मैंने आपको बताया, और इनका जो कलर होता है स्किन का, एग शेल का, वो जनरली कैसा होता है? तो एग शेल बेटा जो हार्ड कवरिंग होती है, बेसिकली हार्ड कवरिंग क्यों होती है इसमें, इसको क्या बोलते हैं? ब्लूमिंग बोलते हैं। मैंने आपको लास्ट poultry वाले लेक्चर में बताया भी था जब मैंने टर्मिनोलॉजी आप लोगों को बताई थी कि ब्लूमिंग क्या होता है। एग के बा, बाहर से एक जो हार्ड कवरिंग होती है उसको आप क्या बोलते हो बेटा? उसको आप बोलते हो ब्लूमिंग, जो उसको बैक्टीरियल इन्फेक्शंस वगैरह से बचाती है। तो इसकी जो एग की कवरिंग होती है वो बिल्कुल हार्ड होती है और चौक के जैसा, जैसे हम चौक और डस्टर होता है ना ब्लैक बोर्ड वाला, तो वैसे ही चौक की तरह जिसमें कैल्शियम होता है, तो काफी ज्यादा वाइट इसका का, उसी की तरह वाइट जनरली इनका कलर होता है, ठीक है। ये बात आप लोग ध्यान रखोगे। इसके अलावा हैवीएस्ट ब्रीड है, ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो ये बेटा कौन सी, और इसके अलावा ये बहुत ही अच्छे आपके एग्स को प्रोड्यूस भी करती है, जैसा कि मैंने बताया कि 220 एक टाइम पे इसने वाइट लेगहॉर्न को भी पीछे छोड़ दिया था। अब नेक्स्ट ब्रीड आती है बच्चों हमारी कॉर्निश। कॉर्निश जो ब्रीड है बेटा ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ब्रीड है कॉर्निश, और ये आती है बच्चों आपकी इंग्लिश क्लास में। किस में आती है बेटा? इंग्लिश क्लास के अंदर ये ब्रीड आती है, जिसमें आपकी सुसेक्स और ऑस्ट्रोलॉर्पा आती हैं। पहले हमने पढ़े थे ना सुसेक्स और ऑस्ट्रोलॉर्पा, तो ये ब्रीड भी बेटा इंग्लिश ब्रीड है जिसके अंडर ये ब्रीड आती है कॉर्निश। तो बेटा ये व्हाइट वैरायटी की ब्रीड होती है, इसका मीट अच्छा होता है और व्हाइट कलर की जैसा कि आप देख सकते हो ब्रीड है, ठीक है। इसको बेटा ब्रॉयलर एज अ ब्रॉयलर यानी कि मीट प्रोडक्शन के लिए इसको यूज करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ब्रीड पर चलते हैं। ये एशियाटिक ब्रीड है हमारी। अब इसका नाम क्या है? ब्रह्मा, ठीक है। तो ये जो बर्मा ब्रीड है बेटा, इसका नाम बर्मा क्यों है? क्योंकि ब्रह्मपुत्रा रिवर, ब्रह्मपुत्रा रिवर के बारे में सब जानते हो, इंडिया की लार्जेस्ट रिवर है। एक तो होती है लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट कौन सी है? गंगा है। लार्जेस्ट रिवर कौन सी है? ब्रह्मपुत्रा है। तो ये जो ब्रह्मपुत्रा है बेटा, ब्रह्मपुत्रा रिवर, इस ये ब्रह्मपुत्रा वैली से ये ब्रीड आई है, इसके एंसेस्टर वहां पर मिले हैं, इसलिए इसका नाम है बर्मा। और इसको बेटा ग्रे चित्तागंग के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर? चलिए अब आप इस ब्रीड को देख लीजिएगा। नेक्स्ट एशियाटिक ब्रीड होती है बेटा कोचिन। तो कोचिन जो है ये चाइना में मिली थी, राइट। दूसरा बेटा इसका जो कोम्ब होता है वो सिंगल कोम्स इनकी बॉडी इनके इसमें देखा जाता है, सिंगल कोम्स जनरली, ठीक है। चलिए तो बच्चों ये आज हम लोगों ने पढ़ा काफी सारी ब्रीड्स के बारे में। आपको बच्चों जो भी क्वेरी हो आप इस Video के नीचे आप इस अपने कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। आपका जो भी क्वेरी होगा डेफिनेटली मैं उसे क्लियर करूंगी। आप एक काम और कर सकते हो बेटा, आप मेरी जुनून क्लास में आ सकते हो जो डेली आपको 2 से 3 बजे मिलती है। आपका जो भी डाउट होगा बेटा या तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे पिन कर दो या फिर आप मेरी 2 बजे ठीक agriculture adda247 पे ही आपको ठीक 2 से 3 बजे मेरा जुनून क्लास मिलेगा। आप उस क्लास में लाइव आकर के मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो कि मैम आपने ये चीज़ बताई थी, हमें ये चीज़ समझ में नहीं आई, या आप नीचे ही कमेंट सेक्शन में पिन करके डाल दीजिएगा। डेफिनेटली बच्चों जब भी मैं कमेंट देखती हूँ तो आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर करूंगी। I hope ये आपको लेक्चर्स अच्छे लगेंगे और आप अच्छे से इनमें सारी चीज़ें पढ़ भी रहे होंगे। तो चलिए बच्चों मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, thank you, have a nice day.